नमस्कार दोस्तों आज ये वीडियो उन व्यूवर्स के लिए काफी हेलपफुल होने वाली है जिनको आम होल लेंथ लेने में प्रॉब्लम आती है और आम होल लेंथ हमें किस साइज में कैसे मेजर करना होता है तो वो सारे डीटेल्स मैं इस वीडियो में किलियर बताने वाली हूँ तो फ्रेंड्स वीडियो को बिना स्किप किये एंड तक जरूर देखें अब फ्रेंड्स देखें जो भी साइज का हम कुर्ता या शर्ट बना रहे हैं सबसे पहले हमें इस तरीके से शोल्डर लाइन मिजर्मेंट लेनी है देखें एक पॉइंट से दूसरी पॉइंट तक जैसे मैंने टेप को पकड़ा है सेम इसी तरीके से हमें शोल्डर मिजर्मेंट लेनी होती है एक बाफिर से आप ध्यान से देख लीजिए टेप को बिल्कुल स्ट्रेट रखना है उसे गोलाई में नहीं गुमाना है अब यहाँ जो शोल्डर लाइन मैंने दिखाई है वो 14 इंच है अब इसके हिसाब से पूरी ड्राफ्टिंग मैं आपको किलियर बताने वाली हूँ देखे चौदा इंच का आदा हम करेंगे साथ इंच उसमें हम आदा इंच और एट करेंगे तो साड़े साथ इंच हमें यहाँ पर शोल्डर लाइन रखनी है यहां आदा इंच मैंने सलाई के लिए लिया है अब उसके बाद हमें आदा इंच इस तरीके से शोल्डर स्लोप के लिए ट्रॉप लेना है आदा इंच मैंने छोड़ दिया है उसके बाद जो भी आपने शोल्डर लाइन ली है वही same measurement की आपको arm hole length रखनी है देखे यहां मैं फिर से 7.5 इंच पे mark कर लूँगी अब देखिए आगे आप ध्यान से देखिएगा कि deep neck करते time हमें क्या changes करने होते हैं अब देखे पहले इन points को मिला ले देखे कोई भी size हो उसमें जो भी आप shoulder line लेते हैं वही same arm hole length रहता है अब यहां से हम एक बाँ mark कर लेंगे यहां यह जो size है वो 38 के लिए है तो 38 का चौथा बाँ करके मैंने यह mark कर लिया है आगे की तरफ है वो slice का extra है अब देखे यहां जो गले की चौड़ाई है वो हम 3 इंच पे mark करेंगे और जो हमने आदा इंच ड्रॉप लिया है इसको इस तरीके से shoulder slope में mark कर लेंगे अब यहां से जो भी आपने length ली है उसका बिलकुल आदे में एक mark कर लें अब देखे इन दोनो marks को मिला कर हमें armhole का shape देना है इस तरीके से हम गोलाई वाला shape दे देंगे देखे यह बहुत ही important part है देखे इस तरीके से पूरा armhole का shape आ चुका है अब यहां कौने से यह जो gap है यह कम से कम हमारा एक inch होना चाहिए इससे कम नहीं होना चाहिए अब देखे किसी भी टाइप की collar कुरती या bot neck कुरती हो उसमें इस तरीके से हमें full shoulder line लेके armhole कट किया जाता है अब यह armhole length हमें perfect आएगा की नहीं उसके लिए देखिए मैंने दिखाया है पूरे arm round पर जिसे मुड़ा भी बोला जाता है उसे इस तरीके से measure ले ले देखे पूरे tape को मैंने अंदर से गुमाते हुए measurement ली है यहां 16 inch आ रहा है अब इसमें हम करीब 1 से 7 inch losing देंगे तो हमें जो armhole की length चाहिए वो perfect हमारी 17 से 7 17 inch तक होनी चाहिए अब देखे जो हमने यह पूरा mark किया है उसे इस तरीके से measurement लेंगे तो यह हमारा करीब 17 17 inch के पास आ रहा है तो यह एकदम हमें perfect बैठेगा अब देखे अगर हम गले की लंबाई बढ़ाते हैं यहां हमने गले की लंबाई 2 inch कर दी तो जैसे जैसे आप गले की लंबाई बढ़ाते हैं तो आपको shoulder line कम करनी होती है अब देखे इसमें भी ध्यान से देखिएगा अब 2 inch बढ़ाने पर यहां shoulder line हमें 4 inch कम करनी है 4 inch कम करने के बाद यहां जैसे मैं दिखा रही हूँ सेम इसी तरीके से हमें फिर से 7.5 inch पर मार्ग करना है आप देखेंगे जो chest line है वो हमारी करीब दो lines उपर shift हो गई है देखिए अब इन lines को मैं एक बार मिला के आपको दिखा देती हूँ देखिए मैंने यहां अलग marker यूज किया है जैसे आपके लियरली समझ पाएं देखें chest line की जो measurement है वो same रहेगी अब जो हमने दूसरी blue color से marking की है वहां उस line पर same आधे पर एक mark कर ले और यहां फिर से arm hole का shape दे दे अब देखिए इस तरीके से हमारा arm hole का जो shape है वो दो line उपर की तरफ shift हो चुका है अब इसको हम एक बार फिर से measure करेंगे जो हमारा arm round का measurement है वो same ही रहना चाहिए जो हमने करीब 17 याने पौने 9 इंच तक हमने इस तरीके से mark किया था वो same ही रहना चाहिए अब देखिए एक point और है जो मैं आपको आगे के लिएर बताने वाली हूँ देखिए यहाँ पर अब हम 3 इंच लंबा neck रख रहे हैं ठीक है 3 इंच पर हम इस तरीके से mark कर लेंगे यहाँ भी मैंने अलग color यूज़ किया है green color तो आप इसे भी आसानी से समझ पाएंगे देखिए 3 इंच पर फिर से हम इसके बाद फिर से चौथाई इंच कम करेंगे मतलब टोटल आधा इंच अब कम होगा अब यहाँ हम फिर से साड़े साथ पर mark करेंगे तो जो chest line है वो करीब same ही रहेगी या एक line उपर shift होगी देखिए एक line उपर की तरफ shift हो रही है chest line अब इस जो green marking है वहाँ पर same हम इसी तरीके से arm round बनाएंगे देखिए same हम यहाँ आदे पर एक mark करके और यहाँ पर arm hole का फिर से shape देंगे अब यहाँ पर भी जो हमारी arm hole की size है वो same रहनी चाहिए same इसी तरीके से यहाँ पर हमारा पौने 9 इंच पर ही mark आना चाहिए देखिए मगर यहाँ पर 9 इंच आ रहा है 14 इंच जादा तो यह lose हो जाएगा इसलिए हमें 14 इंच जो chest line है और भी उपर की तरफ shift करनी है अब यहाँ चोथा इंच मैंने इस chest line को shift कर लिया है अब देखिए यहाँ पर हम फिर से arm hole के लिए marking करेंगे same वही process रहेगा आदे पर हमें mark करना है और यहाँ arm hole का shape देना है देखिए यह वाली हमें line cancel करनी है इस तरीके से आप कभी भी कपड़े पर cutting करें arm hole की तो यह बातें जरूर ध्यान में रखिएगा कि आप neck की कितनी deep cutting कर रहे हैं उसके हिसाब से arm hole की length कैसे रखनी है और कैसे cut करनी है आप देखिए यह मैंने दूसरा arm hole mark कर लिया है अब इसको हम फिर से measure करेंगे तो यह एकदम perfect हमारा पॉने 9 inch तक आ रहा है तो फ्रेंट्स इस तरीके से आप collar कुर्ती कट करें या deep neck कुर्ती कट करें या bot neck कुर्ती कट करें हमारा जो arm round का size है वो change नहीं होना चाहिए जो भी perfect measurement है उसे साब से हमें chest line को उपर नीचे shift करना होता है अब देखिए फ्रेंट्स यह जो हम 14 inch तक कम करते जा रहे हैं वो आप shoulder line में maximum 1.5 inch तक कम कर सकते हैं जैसे जैसे आप neck deep करेंगे तो वैसे यह shoulder line कम होगी तो वो आपको maximum 1.5 inch तक कम करनी है उससे जादा आप कम नहीं कर सकते इस तरह arm hole की जो size है वो हमेशा same रहनी चाहिए अगर arm hole का size बड़ा हो रहा है तो आपको chest line उपर की तरफ shift करनी है अगर छोटा हो रहा है तो chest line नीचे की तरफ shift करनी है देखिए यहाँ पर हम 7 inch deep neck तक 1.5 inch shoulder line कम कर सकते हैं अगर आप 7 inch से जादा deep रख रहे हैं तो जो 7 inch वाली measurement है वही same measurement आगे की तरफ रहेगी यह जो मैंने पूरी marking बताई है यह back panel के लिए है front में front arm hole की cutting अलग से होती है हमें पहले इस तरीके से जो back panel का size है वो perfect रख कर और cut करना है friends जैसे मैंने दिखाया है same इसी तरीके से measurement लेके आप किसी भी size के लिए एक perfect arm hole cut कर सकते हैं friends अगर आपको यह video useful लगा हो तो like और comment जरूर करिएगा तक यह वचिं वाचिं वर दिस वीडियो